ओ स्वागत है आप सबका हमारे चैनल में जिसका नाम है DrTechVlogger। तो हम पिछले वीडियो में हेल्थ एंड मेडिकल सेक्टर में बात की थी टिपिकल वर्टिब्रा के बारे में, मतलब third, fourth, fifth, sixth cervical vertebra के बारे में। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे है तो आई बटन में क्लिक करो, जाकर देख लो। आज हम बात करेंगे Atypical cervical vertebra के बारे में, जो पिकुलियर, एकदम अनकॉमन, यूनिक जैसा। पहले आता है एक नंबर फर्स्ट Cervical vertebra, दूसरा सेकंड Cervical vertebra और तीसरा सेवेंथ, सात नंबर Cervical vertebra. तो बात करते हैं पहला Cervical vertebra के बारे में जिसका नाम है अटलास। अब अटलास क्या करता है, एक ऐसा Cervical vertebra है जो ये जो हमारा पूरा खोपड़ी है या स्कल है, ये पूरा स्कल को ये बैठा के रखा है, ठीक है। तो इसको बैठाने के लिए एक दो सुपीरियर, मतलब सुपीरियर आर्टिकुलर फेसेट होता है जहाँ पर खोपड़ी का हड्डी आके लगता है। अब खोपड़ी का हड्डी कौन सा कौन सा पार्ट लगता है ये तो हम हेड नेक चैप्टर में जाकर बात करेंगे, इधर नहीं। तो इसका जो हड्डी आप फोटो में देख रहे हो, इसका पोस्टीरियर सरफेस या पोस्टीरियर ट्यूबरकल या पोस्टीरियर आर्च, पोस्टीरियर ट्यूबरकल बोले तो गिट्ठा, और एंटीरियर आर्च, एंटीरियर ट्यूबरकल कुछ ऐसा होता है, छोटा छोटा होता है, बहुत ही छोटा होता है। इसका ट्रांसवर्स प्रोसेस थोड़ा लंबा होता है, थोड़ा मोटा होता है, और इसका जो छेद होता है ट्रांसवर्स फोरामेन का छेद बाकी जितने सारे रीढ़ की हड्डी है उससे थोड़ा बड़ा होता है। इसका जो वर्टिब्रल फोरामेन होता है ये भी बाकी जितने सारे रीढ़ की हड्डी है उस सबसे बड़ा होता है। एनीवे, लिगामेंट बोले तो जो ट्रांसवर्स लिगामेंट है, ये ट्रांसवर्स लिगामेंट आपका लेटरल साइड में लगता है। फिर लिगामेंटम न्यू की पोस्टीरियर साइड में आकर लगता है, पोस्टीरियर ट्यूबरकल में कौन सा कौन सा मसल अटैचमेंट होता है, जैसे आपका जो ट्रांसवर्स प्रोसेस है, ट्रांसवर्स प्रोसेस का लेटरल साइड में आके आपका रेक्टस कैपिटिस एंटीरियर मसल आके लगता है। ट्रांसवर्स प्रोसेस का जो अपर एरिया है, अपर एरिया का सामने वाला 50% एरिया से आपका रेक्टस कैपिटिस लेटरलिस आके लगता है। पोस्टीरियर ट्यूबरकल में आपका रेक्टस कैपिटिस पोस्टीरियर माइनर आके लगता है। फिर आपका अपर सरफेस का जो 50% एरिया पीछे वाला था, वो पीछे वाला पोस्टीरियर सरफेस में आपका ऑब्लिक्वस कैपिटिस सुपीरियर मसल आके लगता है। फिर ऑब्लिक्वस कैपिटिस इन्फीरियर आपका नीचे वाला सरफेस एरिया से लगता है ट्रांसवर्स प्रोसेस का, और कुछ कुछ फाइबर होता है लॉन्गस कोलाई, ये आपका एंटीरियर ट्यूबरकल में लगता है। अब बात करते हैं आपका second cervical vertebra. Second cervical vertebra बोले तो ये जो हड्डी होता है, हड्डी के बीच में से एक उंगली जैसा प्रोजेक्शन होता है या सर जैसा उंगली एक सर ऊंचा करके देख रहा है ऐसा, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं थंब लाइक प्रोजेक्शन या उंगली जैसा। इसको हम कहते हैं डेंस या फिर ओडोन्टोइड प्रोसेस, ठीक है। फोटो में देखने में कुछ ऐसा होता है, बहुत ही सुंदर। और इसमें क्या क्या लगता है इसको थोड़ा जूम करके देखते हैं। जूम करने से आपको ये दिखता है कि इसका जो पेडिकल और लमाइना है ये बहुत ही थिक होता है, मतलब सख्त होता है और मजबूत होता है। ट्रांसवर्स प्रोसेस जो होता है वो छोटा होता है और इसके साथ साथ जो ट्रांसवर्स फोरामेन है वो भी एकदम छोटा छोटा होता है, एकदम ना बराबर, ठीक है। इसमें कौन सा कौन सा लिगामेंट आकर लगता है, जैसे आपका एपाइकल लिगामेंट लगता है, फिर राइट और लेफ्ट एलार लिगामेंट आकर लगता है, वो सब कुछ आपका ओडोंटॉइड प्रोसेस या डेंस में आकर लगता है, ठीक है। फिर मेम्ब्रेना टेक्टोरिया एक होता है जो आपका पोस्टीरियर सरफेस में आकर लगता है। फिर लिगामेंटम न्यूके लगता है आपका टिप ऑफ द स्पाइन में, रेक्टस कैपिटिस पोस्टीरियर लगता है आपका एज ऑफ द स्पाइन में, फिर आपका ओब्लिक्वस कैपिटिस लगता है आपका साइड ऑफ द स्पाइन में, साइड साइड में लगता है, कुछ किनारे किनारे लगता है, स्केलेनी मीडियस, लेवेटर स्केपुली, स्प्लेनियस सर्वाइसिस, ये सब लगता है आपका ट्रांसवर्स प्रोसेस एरिया में, ठीक है। सेवन सर्वाइकल vertebra बोले तो ये एक हद से ज़्यादा यूनिक है, मतलब एकदम पिकुलियर। इधर देखो आप, ये जो मेरा सर है, सर के पीछे से आप जैसे उंगली करके नीचे ला रहे हो, नीचे गर्दन के नीचे आपको इधर में एक हड्डी जैसा फील होगा, ठीक है, एक गिट्ठा जैसा। इसको हम कहते हैं सेवेंथ Cervical vertebra का स्पाइन, मतलब सात नंबर जो सर्वाइकल मतलब गर्दन का जो रीढ़ की हड्डी है, इसका जो कांटा जैसा एक प्रोजेक्शन होता है स्पाइन, इसको आप उंगली करके आ, मतलब फील कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको एग्जाम में पूछा जाएगा या प्रैक्टिकल में दिया जाएगा कि कौन से हड्डी, मान लो आप एक प्लेट है आपके सामने, अब प्लेट में बहुत सारे सर्वाइकल स्पाइन दिया हुआ है, वर्टिब्रा दिया हुआ है, अब कौन सा वाला क्या है आप कैसे पहचानोगे, बहुत ही कम, एकदम शॉर्टकट ट्रिक। शॉर्टकट टिप में आप कैसे पहचानोगे, जैसे पहला वाला होता है ये एकदम मछली जैसा होता है, मछली को आप बीच में से काट दोगे तो ऐसा भी शेपेड हो जाएगा, ठीक है। अब ऐसा भी शेपेड जैसा होता है, ये होता है आपका पहला वाला, ठीक है। इतना बड़ा बड़ा सुपीरियर आर्टिकुलर फेसेट होता है, ठीक है। और इसका जो ट्रांसवर्स फोरामेन है ये भी बड़ा होता है और वर्टिब्रल फोरामेन भी बहुत बड़ा होता है। तो ये आप देख के ही पहचानो कि इसको आप साइड कर दिए। फिर दूसरा वाला, दूसरा वाला जो सर्वाइकल स्पाइन Cervical vertebra होता है, इसके तो बीच में एक अंगूठा जैसा प्रोजेक्शन है जिसको हम कहते हैं ओडोंटॉइड प्रोसेस, ये आपने देख लिए, तो इसको भी आप साइड में सेट कर दिए। और बाकी जितने सारे हड्डी प्लेट में पड़ा हुआ है उन सब में से सबसे लंबा वाला स्पाइन, मतलब इसका जो प्रोजेक्शन होता है पोस्टीरियर सरफेस में, पोस्टीरियर एरिया में, मतलब पोस्टीरियर एरिया में सबसे लंबा वाला कांटा किसका है, आप देख लिए इसका है, तो इसको आप पकड़ के साइड कर लिए, तो आपका फर्स्ट, सेकंड और सेवेंथ तीनों अलग हो गया। अब बाकी प्लेट में रह गया चार, चार तीन नंबर, मतलब थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, ये चार Cervical vertebra प्लेट में पड़ा हुआ है। इस सब इस सब वर्टिब्रा का ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ है नहीं, ये आपको ज़्यादा पूछा भी नहीं जाएगा, आपको दिया भी नहीं जाएगा, ये आपका टिपिकल वर्टिब्रा है, ठीक है। और आपको कौन से कौन से लिगामेंट, कौन सा कौन सा मसल किस किस जगह में लग रहा है, ये आपको अच्छे से जानना पड़ेगा, ठीक है। तो जानकारी के लिए आप इंदरबीर सिंह का किताब पढ़ सकते हो या प्रैक्टिकल क्लास बहुत अच्छे से ज्वाइन कर सकते हो, पढ़ सकते हो। तो उम्मीद करते हैं आप कर रहे हो। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे, बाय।